वो सब गठबंधन है, इतना घोटाला करता है इस बार मत पूछो।
अहिया छे हमारी बात सुनो थे, माँ की जो सरकार छे ना वो कांग्रेसी छे।
कांग्रेसी छे
जी, मैं पेवर कांग्रेसी हूँ।
गहलोत जी को कितने नंबर देंगे 10 में से?
8 9 आ जाएंगे।
6।
0 नंबर दूंगा।
100 में 100 आएंगे।
बहुत सारे देंगे।
गहलोत जी 10 में 2 नंबर।
1 नंबर दे सकेंगे हमको।
1 नंबर।
सब ये लोग तो 0 नंबर देंगे, अपन कुछ भी नहीं देंगे।
1 नंबर तो कम होता है, मतलब आप कम दे रहे हो ज्यादा दे रहे हो?
2 दे देंगे और क्या है बस।
तो सोचते राजस्थान जैसा कोई शहर ही नहीं है।
नमस्कार, NEWS BEATZ के इलेक्शन कवरेज में हम राजस्थान की राजधानी जयपुर में इस वक्त मौजूद हैं। फेमस टूरिस्ट स्पॉट हवा महल के ठीक सामने इस वक्त है। इस महल का निर्माण हुआ इस मकसद से कि उन झरोखों में बैठकर रानियां नगर की ज़िंदगी को देख सकेंगी। लेकिन आज जब टूरिस्ट वहाँ से देखता है तो उसे सिटी लाइफ दिखाई देती है, मार्केट्स दिखाई देते हैं, राजस्थान के रंग दिखाई देते हैं और खूब सारे टूरिस्ट के मन का उत्साह दिखाई देता है। लेकिन राजस्थान में अभी सिर्फ ये उत्साह नहीं है, लेकिन मुख्यमंत्री Ashok Gahlot ने यहाँ पर नागरिकों के लिए अलग अलग घोषणाओं का ऐलान करना शुरू कर दिया है। 6 मुख्य ऐसी योजनाएं हैं जिसके तहत वो जनता के बीच जाने वाले हैं और इनमें से स्पेसिफिकली 3 योजनाएं तो महिलाओं के लिए ही हैं। हर घर की महिला को स्मार्टफोन, 1 साल तक मुफ्त इंटरनेट, उज्ज्वला योजना के तहत सिलेंडर 500 रुपये में, रोडवेज़ की बसेस में आधा किराया, इसके अलावा चिरंजीवी बीमा योजना 25 लाख तक का जिसमें इलाज की सुविधा मौजूद है। साथ ही जो पशु लंपी वायरस की वजह से मारे गए उन किसानों को मुआवजे की भी घोषणा की गई है। लेकिन मुफ्त की इन योजनाओं को लेकर Ashok Gahlot निशाने पर हैं। सवाल ये है कि इन योजनाओं के लिए पैसा कहाँ से आएगा, ये योजनाएं वाकई राज्य के लोगों के लिए क्या फ़ायदेमंद है भी या नहीं, और सबसे बड़ी बात, कहीं राज्य के लोग इसे सिर्फ एक लॉलीपॉप तो नहीं समझ रहे। तो आज इसी विषय के साथ हम जयपुर की जनता के बीच पहुंच रहे हैं, तो जुड़े रहिए मेरे इस कवरेज के साथ। अगर NEWS BEATZ को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आइए बढ़ते हैं। हवा महल के आसपास के इस पूरे एरिया में जहाँ पर शॉप्स हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, पूछ रहे हैं कि उन लोगों की ज़िंदगी में क्या चल रहा है। राधेश्याम राम गोपाल खंडेलवाल किराना मर्चेंट स्टोर, तो यहाँ पर गहलोत जी के राज में अच्छे दिन हैं या नहीं, पूछ लेते हैं एक बार। तो गहलोत जी के राज में अच्छे दिन हैं?
नहीं, अब तो देखो गहलोत के राज में खाली ये चुनावी वो दिखा रहे हैं, बाकी और कोई वैसी कोई विकास वाली बात तो है नहीं।
अच्छा, आपको लगता है कि मुफ्त की जो ये योजनाएं चल रही हैं जिससे राज्य पर भी कर्जा बढ़ रहा है, ये योजनाएं बंद होनी चाहिए चुनावों के टाइम के अनाउंसमेंट?
ना, बंद होनी चाहिए ये योजनाएं, कोई तुक नहीं है इनका चालू करने। हाँ, किसी गरीब को उस आदमी को मिले वो तो सही है भाई, किसी गरीब को तो मिल नहीं रही है, हर आदमी बढ़िया वो जो है संपन्न वो ले रहे हैं इसमें चीज़ें। लेकिन अभी ये मोबाइल देने का कोई तुक नहीं है ना, इसकी वजह से कोई विकास कार्य में लगाते वो बढ़िया था।
नुकसान राजकार हो रहा है और क्या, जो लोग बाग जो कमा रहे हैं वो भी बेरोजगार हो रहे हैं। ठीक तो कोई भी नहीं है। मैं तो चाहता हूँ फ्री की रेवड़ी बंटनी नहीं चाहिए। विकास नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा, इस पर तो ध्यान देते नहीं है और फ्री की रेवड़ी बांट रहे हो अपने बाबा लूटने के लिए, कोई तरीका नहीं है।
ये कांग्रेस गवर्नमेंट की तुष्टिकरण की नीति है। ये पार्षद, एमएलए, इनका सपोर्ट अप्रोच, इससे रजिस्ट्रेशन कर रखा है उनका, उनको मुफ्त राशन बट रहा है, जबकि संपन्न है वो। राहुल जुमलेबाज है।
राहुल भी जुमलेबाज है, वो कहते हैं कि बीजेपी जुमलेबाज है।
हाँ, जिस आदमी को बोलना नहीं आता वो प्रधानमंत्री के सपने देख रहा है।
तो राजस्थान के लिए एक चीज़ जो बहुत अच्छी हुई 5 साल में और एक चीज़ जो बहुत ख़राब हुई आपकी नज़र?
कुछ विकास हुए हैं जो कार्य तो बढ़िया है, बाकी ख़राब तो अभी आए दिन में जो ये चलता है अपने जातिवादी, ये ज़्यादा थोड़ा हुआ है अभी इस टाइम पे।
लेकिन यूथ के अपने इश्यूज हैं जिनके लिए वो वोट करने जाते हैं। जब आप वोट देने जाएंगे कौन सी चीज़ें आपके कंसिडरेशन में होंगी?
जी मैम, मेरा तो वो रहेगा कि देश का अच्छा विकास रहे। गहलोत जी की वजह से मेरे को लगता नहीं है यहाँ पे सिर्फ जो एक स्पेशल जो वो है ना समुदाय, उनको फ़ायदा पहुँचा रहे हैं वो।
तो फिर राज्य में किसे आप देखते हैं चीफ मिनिस्टर के चेहरे के रूप में? बीजेपी से
बीजेपी से तो मैम जो अल्बी अलवर के हैं योगी, उनका लग रहा है मेरे को, उनका कोई नाम सामने आएगा।
वसुंधरा जी की कोई इंपॉर्टेंस होगी?
जी मैम, वसुंधरा का भी ऐसा कुछ मेरे को लगता नहीं है कि कुछ अच्छा है उनका भी।
यहाँ राजस्थान में यूथ के जॉब्स के लिए, उनके एजुकेशन के लिए, इनके लिए अभी क्या स्टेटस है यहाँ?
जी मैम, वैसे तो जॉब्स नहीं है, जो जो डिज़र्व करते हैं ना उनके लिए जॉब्स नहीं है, प्रॉपर जो है जॉब्स नहीं है उनके लिए।
जॉब्स हैं राज्य में? अभी जो सरकार चल रही है वापस आएगी फिर?
नहीं आएगी, कोई अच्छा काम नहीं है और भेदभाव वाला काम हो रहा है।
हाँ,
सब बेकार है, सब बेकार है।
अच्छा, कुछ इम्पैक्ट होगा? वो तो भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं और पूरा कह रहे हैं कि हम नफरत को खत्म करेंगे।
नहीं, ये तो सब बेकार की बात है, इससे कोई होने वाला कुछ भी नहीं।
राजस्थान में तो बीजेपी को जाएगी अब की सरकार।
और न ये राहुल गांधी कोई प्रधानमंत्री बनने लायक अभी।
तो देखिए, ये लोगों के मन की चिंताएं हैं जिनका वो जिक्र कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि सरकार की वापसी उनकी नज़र में कम से कम मुश्किल दिखाई दे रही है। लेकिन अभी और लोगों से भी बात करेंगे और देखते हैं कि राजस्थान की जनता इस वक्त जयपुर में क्या सोच रही है। सबसे ज़्यादा चुनावी चर्चाएं और पॉलिटिक्स की बातें आप सुनते होंगे, क्योंकि जो यहाँ पे खड़ा होकर पान चबा रहा है, डिस्कशन यही कर रहा है। तो क्या माहौल है राज्य में?
बढ़िया माहौल है भाई, ये सरकार आनी चाहिए, सुख शांति से रहना चाहिए।
बढ़िया माहौल है, तो शांति से रहना चाहिए। अच्छा, मुझे एक बात बताइए ज़रा कि Ashok Gahlot अभी बहुत सारी योजनाएं अनाउंस कर रहे हैं मुफ्त की,
अपन को मतलब भी नहीं है ना अपन को चाहिए।
हाँ,
अल्लाह का शुक्र है अपन को इसमें मिल रहा है दाल रोटी, अपन को किसी चीज़ की जरूरत।
सांप्रदायिक दंगा कराने की कोशिशें हो रही हैं।
कौन कर रहा है ये कोशिश
ये आपस में यही राजनीति ही कर रहे हैं और कौन कर रहा है। बीजेपी हौसले हैं, ये कुछ भी नहीं देंगे।
रही है?
ये सब लॉलीपॉप भी आपको दिखाने के लिए, रुझान बनाने के लिए इतनी घोषणाएं ये जो कर रहे हैं, इनमें एक भी ये सब फेल है।
अच्छा, ये बच्चा बड़ा इंटरेस्ट से सुन रहा है इतनी देर से। क्या नाम है बेटा आपका?
लव।
लव। क्या बात है, लव, नाम ही में प्यार, नाम में ही प्यार है। हाँ, तुम्हारे राजस्थान का चीफ मिनिस्टर कौन है, मुख्यमंत्री कौन है पता है? मोदी कौन है जानते हो? मोदी को जानते हो? किसको जानते हो?
कौन को भी नहीं।
कोई को भी नहीं। राज्य में क्या माहौल चल रहा है, चुनावी माहौल अभी?
चुनाव का तो कोई देखो मैडम ऐसा कोई पता नहीं है।
हाँ।
गहलोत जी बढ़िया कर रहे हैं।
पर राजस्थान में तो 5-5 साल में सरकार चली जाती है।
अब नहीं जाएगी।
सरकार बहुत बढ़िया काम कर रही है, ये खाने पीने कोई कमी नहीं है।
अच्छा, वैसे आप तो यूपी कानपुर के हो, तो योगी जी बढ़िया काम कर रहे हैं या गहलोत जी बढ़िया काम कर रहे हैं?
हमारे यहाँ तो यही काम कर रहे हैं बढ़िया, हमारे यहाँ तो यही बढ़िया काम।
आपके लिए क्या अच्छा किया इन्होंने?
हमारे लिए खाना पीना सब कुछ, और खाना बैठे बैठे मिल जाता है, कमाने जाते तो भी खाते हैं, नहीं भी हो तो कोई ना कोई खाना दे ही के जाता है।
तो यहाँ पर जो है स्पेयर पार्ट्स का जो है सब काम हो रहा है और कुछ लोग और मिले, उनसे भी बात करते हैं। सरकार कैसा काम कर रही है राजस्थान में?
सरकार बहुत बढ़िया काम कर रही है,
बढ़िया काम कर रही है,
बहुत बढ़िया काम करवा रहे हैं।
मैं तो क्या है गहलोत के साथ ही हूँ, क्योंकि उन्होंने सुविधा की है।
कौन जीतेगा इस बार चुनाव?
इस बार तो भाई मैडम बढ़िया कर रहे हैं, कह नहीं सकते, लेकिन आने वाले की तो सरकार गहलोत की होगी।
उनको ही मिलेगा वोट तो।
अच्छा, उनको ही मिलेगा। चलिए, इन्होंने तो जो है गहलोत जी को पास कर दिया। Thank you.
इसमें इस टाइम में तो दोनों का ही है बोलबाला।
दोनों का है?
हाँ, दोनों का बराबर चल रहा है।
सच सच में बताओगे किसकी आने वाली है? तो लेकिन राजस्थान तो 5-5 साल में सरकार बदलता रहता है।
हाँ, वो तो हर नियम है ये तो। हाँ। कोई किसी कोई 10 साल रुकता है तो कोई 5 साल रुकता है,
तो आप गारंटी दे रहे हो कि गहलोत जी जीतेंगे? जीतेंगे?
गारंटी नहीं दे सकता मैं, बाकी हाँ ये है। उम्मीद करता हूँ सरकार आ रही।
हाँ, न्यूज़ व्यूज़ देखते हो, खबरें देखते हो?
नहीं, मैं खबरें नहीं देखता हूँ।
फेवरेट लीडर कौन है तुम्हारा?
कोई भी नहीं है।
कोई नेता अच्छा नहीं लगता?
नेता नेता
नेता हाँ, अच्छा, महेश जोशी अच्छे लगते हैं, क्यों?
नेता महेश जोशी। महेश जोशी। बड़ा हमारे वहाँ का वही है।
तो जो अपने यहाँ का होता है बस वही अच्छा लगता है। मोदी जी अच्छे नहीं लगते?
मोदी जी तो खास है।
हाँ, तो वो तो बेस्ट वो सबसे ऊपर ही वही है।
बेस्ट अरविंद केजरीवाल का नाम ही नहीं पता?
केजरीवाल।
क्या बात कर रहे हो?
आम आदमी पार्टी।
अच्छा, ये बताओ मुझे कि सचिन पायलट को जानते हो?
हाँ।
वो कैसे लगते हैं?
सही है।
अच्छा, तो घर में कौन क्या बोल रहा है, किसको वोट देंगे?
तो अभी तक तो ये बात नहीं चल रही।
अब अगले महीने तो वोट डालना है।
हाँ, अरे पता नहीं किसको देना है किसको नहीं देना।
पता है इसको सब है, बता नहीं रहा है, मेरे को पूरा पूरा समझ में आ रहा है सब, चेहरे के एक्सप्रेशन से समझ में आ रहा है सब। ठीक है, मुफ्त की राजनीति पर बात करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि MP-राजस्थान टैक्स कमाई का 35% हिस्सा फ्री बीज पर खर्च करते हैं। आरबीआई की 31 मार्च 2023 तक की रिपोर्ट में सामने आया कि मध्य प्रदेश, राजस्थान, पंजाब, पश्चिम बंगाल जैसे राज्य टैक्स की कुल कमाई का 35% तक हिस्सा फ्री की योजनाओं पर खर्च कर देते हैं। मुफ्त के इन वादों पर राजस्थान के बजट घाटे में 7.8% की बढ़ोतरी हुई है, जबकि मध्य प्रदेश में यह आंकड़ा 6% का है। पंजाब पर अपनी जीडीपी का 48%, राजस्थान पर 40%, मध्य प्रदेश पर 29% तक का घाटा चल रहा है, जबकि असल में ये घाटा जीडीपी का कर्ज का मतलब 20% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो आप यहाँ से समझिए कि चुनावी वक्त में राजस्थान, मध्य प्रदेश जैसे राज्य, पंजाब जैसे राज्य किस संकट से गुजर रहे हैं, जबकि विधानसभा चुनाव और 2024 का लोकसभा चुनाव सर पर है। तो इसीलिए लोगों से भी ये पूछना ज़रूरी है कि जिन्हें वोट देना है, क्या वो ये समझ रहे हैं कि आज एक हाथ से जो वो मुफ्त लेंगे कल को टैक्स के रूप में उनसे कैसे यही अमाउंट, यही मुफ्त की योजनाएं वसूली जाएंगी। अच्छा सोना जी, अभी गहलोत जी ने अनाउंस किया है कि महिलाओं को मोबाइल फ़ोन देंगे, 1 साल का डेटा मिलेगा। आपको मिला मोबाइल?
मम्मी को मिला।
अच्छा, चाची को मिला, मम्मी को मिला और 2 लोग और, मतलब 4 लोगों को मिला है परिवार के।
हाँ।
अच्छा, और आपके गांव मोहल्ले में और लोगों को भी बटे हैं फ़ोन? बस इन 4 को मिला है।
नहीं, अपन तो ये है रामगढ़ मोड़ करवला चौराहे।
अच्छा
हमारे घर में विधवाओं को दे रहे हैं वो तो।
अच्छा, और घर में किसी और लेडी को मिला, परिवार में मिला है?
हाँ मिला।
और मोबाइल वगैरह ये जो महिला जो थी, जो अम्माएँ, उनके लिए है ना, सेवा के लिए उनके लिए मोबाइल वगैरह ये गिफ्ट करे उन्होंने।
लेडीज़ों को मोबाइल भी दिए।
अच्छा, मैं ये देख रही हूँ कि यहाँ पे जितने ऑटोज़ हैं, रिक्शाज हैं, सबके पीछे जो है Ashok Gahlot जी का पोस्टर लगा हुआ है, उनकी फ्री की योजना या जो उन्होंने अनाउंसमेंट किया है उसके लिए। तो राज्य में इस बार क्या माहौल है गहलोत जी और उनकी सरकार के लिए?
प्रचार जो करते हैं उनके पार्टी वाले हैं वो ही लगाते हैं।
अच्छा, हाँ, तो कुछ पैसा वैसा दिया आप लोगों को इसका या नहीं दिया?
नहीं, इसका कोई पैसा नहीं देते, फ्री में ही लगाते हैं ये लोग।
फ्री में लगवा लिया आपने?
जो काम करवाएगा उसी को ही सपोर्ट करेंगे।
लेकिन बीजेपी तो ये कह रही है कि मुफ्त की योजनाएं अनाउंस कर रहे हैं क्योंकि पहले 5 साल काम नहीं किया, इसलिए आप मुफ्त की योजनाएं अनाउंस दे रहे हैं, फ्री का सामान बांट रहे हैं हम।
मदद कर रहे हैं ये भी है, और काम करवाया है, ऐसा नहीं है काम नहीं करवाया है, काम करवाया है।
अच्छा, काम हुआ है। सबसे अच्छा काम क्या हुआ है?
सबसे अच्छा तो काम ये है ना, जो गरीब लोग थे उन जिनके पास वो एक टाइम का नहीं है, उनको है ना वो किट वगैरह उन्होंने सबसे बढ़िया बांटा है।
अच्छा, किट को लेकर आप ज़्यादा बोल रहे हैं ना, ठीक है। आगे आइए, और लोगों से भी पूछ लेते हैं। क्या सुख शांति है?
काम काज तो अभी सही है, शांति है। 500-700 रुपये बन जाता है, शांति काम काज ठीक सरकार है।
तो वो राज्य जहाँ पर बीजेपी की सरकारें नहीं हैं और विपक्ष जहाँ पर केंद्र के हिसाब से मजबूत है, कुछ चुनौती मोदी जी को दे पाएगा?
हाँ, दे तो दे देगा, देने की क्या दिक्कत, दे ही सकते हैं, दे सकते हैं।
दे सकते हैं? यहाँ पे आपको क्या नब्ज पकड़ में आ रही है कि लोग क्या Ashok Gahlot को जिताएंगे या फिर बीजेपी को जिताएंगे?
अब तो देखो, अब जैसा माहौल चलता है वैसा ही होगा।
आप बताओ ना, बिहार के लोग तो पॉलिटिक्स इतना समझते हैं।
बिहार में तो अभी इस बार देखो कांग्रेस की सरकार है तो कांग्रेस की भी आ सकती है, तो बीजेपी का भी आ सकते हैं।
अच्छा, पत्ते नहीं खोलेंगे मतलब अभी हैं, फ्लॉप होने वाले हैं।
तो मुझे क्या फ्लॉप होने वाला, वो भी फ्लॉप होगा इस बार, बीजेपी आएगा वहाँ पे, बीजेपी आएगा।
और तेजस्वी जी वो भी फ्लॉप है, वहाँ बीजेपी आएगी इस बार। क्या माहौल चल रहा है राजस्थान में अभी?
काय का?
राजस्थान में क्या माहौल चल रहा है अभी? आप राजस्थान से ही हैं?
हाँ,
कितने साल से रह रहे हैं यहाँ पर?
पीढ़ी गुजर गई मेरी।
अच्छा, यहीं पैदा हुए हैं आप। इस बार किसकी सरकार आने वाली है यहाँ पर?
Ashok Gahlot की।
और अभी जो मुफ्त की घोषणाएं हो रही हैं यहाँ पर सारी, उसको राज्य की जनता पसंद कर रही है? आप लोग पसंद कर रहे हैं इसे?
ये तो मालूम नहीं मेरे को।
अच्छा,
फ्री राशन वगैरह भी दे रहे हैं, वो बहुत सारी ऐसी सुविधाएं दी है।
हाँ
25 लाख का भी वो फ्री इलाज भी करवा रहे हैं।
हाँ
ऐसी बहुत सारी सुविधाएं दी हैं राजस्थान के अंदर। तो मैं तो उनसे एक्सपायर मतलब वो हूँ उनके साथ।
हाँ, तो आपको लगता है फ्री की जो ये योजनाएं हैं इसकी वजह से उनकी सरकार आएगी?
हाँ, सुविधा देंगे, जनता को राहत देंगे उससे, महंगाई से, तो सपोर्ट तो करेंगे मैडम।
लेकिन एक बात बताइए मुझे, अगर फ्री सब सरकारें इस तरह से फ्री की घोषणाएं करेंगी जिसमें जो राज्य का बजट है वो घाटे में जाएगा फ्री की योजनाओं की वजह से, तो फिर टैक्स की वसूली भी तो जनता से ही होगी, तो ये ठीक है?
जी। टैक्स की वसूली तो नहीं, तो सुविधा तो एक सरकार को अधिकार होता है ना मैडम।
मुफ्त की घोषणाएं ठीक है?
अब वो तो मैनेज कैसे करेंगे वो तो उनके ऊपर है, लेकिन एक तरह से दे तो रहे हैं ना, कम से कम गरीबों का साथ तो दे रहे हैं, गरीबों की मदद तो कर रहे हैं। वो मैनेज कहाँ से करेंगे वो तो वो ही जानते हैं।
ठीक है, चलो आप ये कह रहे हो कि राज्य में तो गहलोत जी की सरकार आ जाएगी, केंद्र में किसकी आएगी 2024 में?
केंद्र में तो बीजेपी की रहेगी मैडम।
मोदी जी जीत रहे हैं?
जी, मोदी जी जीत रहे हैं।
किसी में है उन दम उनको हराने का?
अभी तो ऐसा तो कोई नहीं दिख रहा मैडम।
ऐसा कोई दिख ही नहीं रहा।
हाँ
और यहाँ पे राज्य में आप Ashok Gahlot को जिता रहे हो, तो जिस गठबंधन को वो सपोर्ट कर रहे हैं, इंडिया गठबंधन को, कुछ कमाल कर पाएगा वो?
जी, मुश्किल है क्योंकि उनका बोलबाला ज़्यादा है और उनके मतलब सपोर्टर ज़्यादा है।
उनका ज्यादा है। आप पसंद करते हो मोदी जी को?
हाँ, मोदी जी को पसंद करते हैं ना मैडम।
अगर कांग्रेस पार्टी राहुल गांधी की बजाय Ashok Gahlot को प्रोजेक्ट कर दे कि ये हमारे पीएम पद के उम्मीदवार होंगे, तो आपको लगता है Ashok Gahlot मोदी जी को चुनौती दे सकते हैं?
ना। हाँ हाँ हाँ, नहीं दे पाएंगे मैडम, नहीं दे पाएंगे क्योंकि उनका बाहर दूसरे राज्यों से वो नहीं है ना, वोट बैंक नहीं है।
नहीं दे पाएंगे, प्रभाव नहीं है।
वोट बैंक नहीं है।
अच्छा,
इन्होंने जो भी किया है राजस्थान के अंदर किया है, और ऐसे पहले कभी उन्होंने कोई दूसरे उसके लिए पद के लिए वो भी नहीं, चुनाव भी नहीं लड़ा है।
हाँ, राजस्थान में क्या अभी लग रहा है कि बटा हुआ है राजस्थान जाति धर्म के मामले में, ऐसा लग रहा है?
और हाँ, ये तो चलता ही रहता है, कभी तो हिंदू का, कभी मुसलमानों का, कभी दलितों का, ऐसा चलता रहता है। तो इसलिए ज़्यादातर उनको कांग्रेस को सपोर्ट करते हैं।
अच्छा,
और वोट बैंक भी है, पहले भी कई बार गहलोत जी आ चुके हैं, और इस बार भी थोड़ा गरीबों की तरफ देख रहे हैं, तो इस तरह से।
ठीक ठीक, धन्यवाद आपका, बहुत धन्यवाद। फ्रीबीज को लेकर बातें तो सभी कर रहे हैं, सभी कह रहे हैं रुकना चाहिए, इससे कर्ज का बोझ बढ़ रहा है, इससे बजटीय घाटा बढ़ रहा है, ये देश के लोगों के लिए जनता की आदत बिगाड़ने वाला जैसा भी है। लेकिन सवाल ये है कि 70 सालों से मुफ्त की ये राजनीति जो अलग अलग राज्यों में, भारत के अलग अलग हिस्सों में राजनीतिक दल और सरकारें चलाती आई हैं, क्या वो इसके लिए तैयार होंगी? और इसके लिए आपको ये जरूर देखना चाहिए कि मामला जब कोर्ट पहुंचा तो क्या हुआ। फ्रीबीज मुद्दे पर अश्विनी उपाध्याय ने याचिका दायर की और कोर्ट में उनकी तरफ से वरिंदर कुमार शर्मा पेश हुए। उन्होंने कहा कि चुनाव से पहले सरकार का लोगों को पैसे बांटना प्रताड़ित करने जैसा है, ये हर बार होता है और भार टैक्स चुकाने वाली जनता पर पड़ता है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार, चुनाव आयोग, राजस्थान और मध्य प्रदेश सरकार को नोटिस जारी किया है। चीफ जस्टिस DY Chandrachud की अदालत ने इनसे 4 हफ्ते में जवाब मांगा है।
तो अब दिलचस्प ये भी देखना है कि कोर्ट में अब तक हुआ क्या क्या, क्योंकि जनवरी 2022 के बाद से, मतलब जब से ये मामला अश्विनी उपाध्याय कोर्ट के पास लेकर पहुंचे, तब की एक टाइमलाइन देखिए। 11 अगस्त 2022 सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गरीबों का पेट भरने की जरूरत है, लेकिन लोगों की भलाई के कामों को बैलेंस करने की जरूरत है, क्योंकि फ्रीबीज की वजह से इकोनॉमी पैसे गंवा रही है। हम इस बात से सहमत हैं कि फ्रीबीज और वेलफेयर के बीच फर्क है। 17 अगस्त 2022 कोर्ट ने फिर कहा कि कुछ लोगों का कहना है कि राजनीतिक पार्टियों को वोटर्स से वादे करने से नहीं रोका जा सकता है। अब ये तय करना होगा कि फ्रीबीज क्या है। क्या सबके लिए हेल्थ केयर, पीने के पानी की सुविधा, मनरेगा जैसी योजनाएं जो जीवन को बेहतर बनाती हैं, क्या उन्हें फ्रीबीज माना जा सकता है? कोर्ट ने इस मामले के सभी पक्षों को अपनी राय उस दौरान देने को कहा। फिर 23 अगस्त 2022 की तारीख जब सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र से पूछा कि आप सर्वदलीय बैठक क्यों नहीं बुलाते इस मामले पर, राजनीतिक दलों को ही इस पर सब कुछ तय करना होगा क्योंकि वो स्टेक होल्डर्स हैं। अनाउंसमेंट्स जहां पर उनकी सरकारें हैं, जहां घोषणा पत्र वो तैयार कर रहे हैं, वहां हो रही हैं। 26 अगस्त 2022 को पूर्व सीजेआई एनवी रमन्ना ने मामले को नई बेंच में रेफर कर दिया। सुनवाई के दौरान उन्होंने कहा कि कमेटी बनाई जा सकती है, लेकिन क्या कमेटी इसकी परिभाषा सही से तय कर पाएगी? रमन्ना ने यह भी कहा था कि इस केस में विस्तृत सुनवाई की जरूरत है और इसे गंभीरता से लेना चाहिए। तो देखना ये दिलचस्प होगा कि ये लड़ाई जिसमें केंद्र सरकार भी सहमति जता रही है अश्विनी उपाध्याय से, जब स्टैंड लेने की बात आएगी तो कितनी मजबूत इच्छा शक्ति के साथ फ्रीबीज पर एक सहमति सर्वदलीय बन पाएगी और जहां पर अपने हित दलों के दिखाई देते हैं या जुड़ते हैं वहां पर क्या वो ये स्टैंड ले पाएंगे। तो इसी के साथ आज जयपुर से इस विशेष पेशकश में इतना ही। फ्रीबीज के मामले को लेकर NEWS BEATZ पर आपकी स्पेशल कवरेज देख रहे थे, लेकिन यहाँ से आगे हम बाकी विधानसभाओं और बाकी क्षेत्रों में, लोकसभा क्षेत्रों में अलग अलग वर्गों के बीच भी पहुंचेंगे और कोशिश करेंगे ये जानने की कि जनता की नब्ज शुद्ध देसी चुनावी रंग 2023 के विधानसभा चुनाव और 2024 के लोकसभा चुनावों के लिए क्या है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, फीडबैक जरूर दें, इस कवरेज पर आप क्या सोचते हैं और बाकी लोगों के साथ भी शेयर करें। बहुत धन्यवाद।